चलिए आज आपके कुछ सवाल लेंगे और मैं इस पर जवाब दे दूंगा। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में सवाल होंगे, लेकिन उसमें से कुछ हम चुनेंगे यहाँ पर और उनका जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो चलिए करते हैं इस वीडियो में शुरुआत और देखते हैं कि आपके कुछ सवाल। दोस्तों बहुत स्टूडेंट्स का ये सवाल था कि मैंने फ्रीज बेटरमेंट सेल्फ वेरीफिकेशन नहीं किया तो फिर उसका क्या परिणाम होगा, आगे क्या हो सकता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपको सीट मिली है तो वो सीट चली जाएगी। अगर आपने फ्रीज भी नहीं किया, बेटरमेंट भी नहीं किया, कुछ उस पर एक्शन नहीं लिया तो आपकी सीट तो 100% चली जाएगी, लेकिन आप अगले राउंड में जा सकोगे। अभी जिन स्टूडेंट्स का सवाल सेल्फ वेरीफिकेशन को लेकर था कि मैंने सेल्फ वेरीफिकेशन नहीं किया है, मुझे कोई सीट अलॉटमेंट नहीं हुई थी और मैंने सेल्फ वेरीफिकेशन की स्टेज भी नहीं की है, तो फिर क्या होगा। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि सीटी सेल ने आपको रिक्वेस्ट की थी, आपको मैंडेटरी किया था, सभी को ये कंपलसरी किया था कि आपको सीट अलॉटमेंट हुई हो या फिर ना हुई हो, आपको सेल्फ वेरीफिकेशन करना था, लेकिन उसके परिणाम स्वरूप आपको आगे नहीं जाने देंगे। ऐसा कहीं भी नहीं है रूल में कि आपको अगर आपने सेल्फ वेरीफिकेशन नहीं किया तो फिर आप अगले राउंड में नहीं जा पाओगे, ऐसा नहीं है। तो अगर किसी स्टूडेंट्स का अगर ये नहीं किया उन्होंने तो भी उनको प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, उनको अगले राउंड में वो जा सकेंगे। लेकिन मैंने पिछले वीडियो में भी कहा था और आपसे सभी स्टूडेंट्स से भी रिक्वेस्ट है कि आप अगर पॉसिबल हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। सेल्फ वेरीफिकेशन की स्टेज कंप्लीट करने में बहुत ज़्यादा वक्त भी नहीं लगता है उसे, तो आपको करना चाहिए। उन्होंने अगर रिक्वेस्ट की है, उन्होंने आपको कहा है कि आप करें, तो फिर हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि उसे हम कंप्लीट कर दें। चलिए उन दोस्तों के लिए बात करेंगे जिनका डॉक्यूमेंट बाकी है। तो सभी को पता है उनको एक्सटेंशन मिल गया है 20 तक, अब वो कर सकते हैं। और अगर उन्होंने कोई स्टेप कंप्लीट नहीं की है तो फिर उनको करने के लिए अब मौका मिलेगा 20 तारीख तक। हालांकि आप कमेंट्स में मुझे बताइएगा कि दूसरे स्टूडेंट जिन्होंने कुछ एक्शन नहीं लिया था, क्या वो लॉगिन करके अब सेल्फ वेरीफिकेशन का स्टेज कंप्लीट कर पा रहे हैं या फिर नहीं। बाकी की सिस्टम तो मुझे लगती है कि चालू है, अभी जैसे थे कंडीशन है, आपका पोर्टल चालू है, सब कुछ चालू है, तो आप देख लीजिएगा, कमेंट्स में बताइएगा ताकि हम दूसरे स्टूडेंट्स को भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करो और उनके मन में जो सवाल है उनका भी जवाब उनको मिले। तो जनरली सार ये है कि सेल्फ वेरीफिकेशन की स्टेज किसी वजह से रह भी गई है तो नियम में ऐसा नहीं है कि आपको आगे नहीं जाने देंगे, तो आप जा सकोगे। और बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ, तो वो है जिस कॉलेज में सेकंड राउंड के लिए सीट्स ही नहीं होंगी तो फिर उनका ऑप्शन देने का क्या मतलब है। बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में यह सवाल आया होगा। कुछ कोर्सेज के सीट मैट्रिक्स यानी दूसरे राउंड के लिए वैकेंसी पोजीशन आ गई है, अभी ENGENEERING की बहुत जल्द आ जाएगी, देखते आ जाती है या फिर वो नए शेड्यूल के हिसाब से आती है। जब भी कुछ अपडेट आएगा मैं आपको देने की ज़रूर कोशिश करूंगा। दोस्तों अब बात करते हैं कि सीट ही नहीं है तो फिर क्यों उसे डालना है। मेरे हिसाब से आपको उसको option form में इंक्लूड करना चाहिए और इसका रीज़न ये है दोस्तों कि लाइव वैकेंसी तो वो क्या होती है, जब दूसरे राउंड की अलोकेशन की सिस्टम काम करती है वो चालू रहती है। जब आपका अलोकेशन होता है तो उस दौरान अगर समझो किसी एक्स कॉलेज में एक किसी एक पर्टिकुलर ओबीसी के लिए हम फॉर एग्जांपल पकड़ते हैं कि ओबीसी के लिए कोई सीट ही बाकी नहीं है एक एक्स कॉलेज में, तो फिर उस एक्स कॉलेज का ऑप्शन देने का क्या फ़ायदा है मैं आपको बताता हूं। अगर कुछ किसी उस एक्स कॉलेज में ओबीसी की एक सीट नहीं है, लेकिन जिनको ओबीसी की सीट उस कॉलेज में मिली है उन्होंने बेटरमेंट का ऑप्शन चुना है, लगभग 70% लोगों ने बेटरमेंट का ऑप्शन चुना है, तो अगर वो बेटरमेंट होके आगे जाते हैं तो फिर उनकी खाली सीट आपको तुरंत मिल सकती है उसी राउंड में। तो जब खाली सीट होगी तो उसी दौरान वो भरी जाएगी, वो कोई थर्ड राउंड में जाने वाली नहीं है। तो फिर उसका फ़ायदा लेने के लिए आपको उसका ऑप्शन देना होगा, तभी तो वो सीट आपको मिलेगी। अगर आपने ऑप्शन ही नहीं दिया तो फिर आपको सीट नहीं मिलेगी। दूसरी बात है कि अगर सीट मैट्रिक्स डिक्लेयर होता है, मतलब वैकेंसी पोजीशन हमें पता चलती है आज कि कितनी सीट्स बाकी है सेकंड राउंड के लिए, लेकिन अगर आपके option form भरने के दौरान या फिर आपका अलोकेशन का जब समय आता है तब तक कोई अगर कोई एडमिशन कैंसिल कर लेता है किसी कॉलेज का, तो फिर उसकी वैकेंसी आपको उस टेबल में तो नहीं दिखेगी, लेकिन वो तो हो जाएगी और वह वैकेंसी भी आपको मिल सकती है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं आपको ऐसे कॉलेजेस के option form ऑप्शन में उनके ऑप्शंस आपके option form में इंसर्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। चलिए अगला हम क्वेश्चन पूछेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन था कि मैं कैटेगरी से हूँ लेकिन मुझे सीट मिली है ओपन की, और फिर दोनों क्वेश्चन उनसे एसोसिएटेड थे, एक फीस के रिगार्डिंग और ऐसा क्यों हुआ है। तो पहले हम क्यों देखेंगे, बाद में फिर जाएंगे हम फीस की तरफ। दोस्तों ये दो उसकी वजह ज़्यादातर हो सकती है, या तो फिर आपने ऐसे ऑप्शन दिए कि आपकी कैटेगरी टेस्ट नहीं हुई, आपको ओपन की सीट मिली, मतलब आपने ऐसे सीट पर क्लेम किया जो आपको ओपन से भी मिलती थी, मतलब आप कैटेगरी से नहीं भी बिलोंग करते थे तो भी आपको वो सीट मिल जाती, ऐसे आपने ऑप्शन दिए, इसकी वजह से आपको ओपन से सीट मिली। या दूसरा ऐसा हो सकता है कि आपका मेरिट बहुत ही हाई है और आपको कोई चांस ही नहीं, आपको ओपन से सीट मिलती। मैं हमेशा कहता हूँ कि ओपन के लिए भी आप कॉम्पीट करते हो, अगर कैटेगरी से भी हो आप तो कैटेगरी की सीट के लिए तो आपका विचार होता ही होता है, लेकिन ओपन के लिए सभी स्टूडेंट्स का विचार होता है। तो अगर आप टॉप में हो मेरिट में तो फिर आपको ओपन की सीट मिलेगी, उसका एग्जाम्पल भी हम यहाँ पर रेफर करेंगे दोस्तों। तो चलिए एक कॉलेज का हम लेंगे पहले, फिर हम दूसरे कॉलेज की तरफ जाएंगे। तो समझो एक कंप्यूटर इंजीनियरिंग है, ये VIT का है शायद, हाँ VIT का। तो यहाँ पर इस स्टूडेंट को अभी ओपन की सीट मिली, वो OBC है लेकिन उसे ओपन की सीट मिली, क्यों? क्योंकि वो ओपन के मेरिट में आ रहा है और उसने ऑप्शन भी वैसा दिया होगा। अगर वो OBC से उसको और थोड़ा सा हायर सीट मिल सकती थी, अगर उसको चाहे ये कंप्यूटर मिल सकता था PICT का, तो उसका कट ऑफ और भी नीचे है, तो वो यहाँ पे बैठ सकता था अगर वो ऑप्शन देता था। हो सकता है कि सिनेरियो अलग हो क्योंकि वो होम यूनिवर्सिटी की सीट से, ये बंदा आउटसाइड होम यूनिवर्सिटी, दूसरे होम उसकी होम यूनिवर्सिटी पुणे ना हो, वो भी, ये भी वजह हो सकती है। लेकिन ऐसे भी एक फॉर एग्जांपल के तौर पे मैंने दिखाया आपको, इसने ऑप्शन ऐसे दिए कि उसको सीट ये ओपन से मिली, अगर वो दूसरे ऑप्शन भी देता तो OBC से उसको PICT का कॉम्प मिल सकता था।
एक सिनेरियो मैं आपको सिर्फ एग्जांपल बता रहा हूँ, हो सकता है कि उसके अलग भी वजह हो सकती है, उसने ऑप्शन भी दिया हो लेकिन वो होम यूनिवर्सिटी का बंदा ना हो तो उसकी वजह से भी उसको ना मिला, ऐसा हो सकता है। लेकिन अगर वो होम यूनिवर्सिटी का होता तो उसको ये मिल जाता था आप उसके कैटेगरी पर, लेकिन उसको ये क्यों मिला? क्योंकि वो ओपन में बैठता है और उसने ऑप्शन वैसे दिया। एक और स्पष्टता लाने के लिए हम एक अगला उदाहरण देखेंगे दोस्तों, हम COEP का देखेंगे। देखो COEP का अगर हम देखें कंप्यूटर, तो वहाँ पे ये एक स्टूडेंट है, OBC का स्टूडेंट है, लेकिन वो पहला ही है, अभी मेरिट में वो है सबसे ऊपर है, तो फिर उसको सीट मिलेगी ओपन की ही, क्योंकि वो मेरिट में है। तो मेरिट और ओपन की सीट अलॉटमेंट करते समय सीधा मेरिट देखते तो उसको फिर सीट कौन सी मिलेगी? ओपन की ही मिलेगी। उसी प्रकार ये NT का स्टूडेंट है, उसको ओपन की सीट मिलेगी क्योंकि वो है मेरिट में, तो उनको कैटेगरी की जरूरत ही नहीं पड़ी, पहले वो ओपन के लिए कॉम्पीट करते उसी में उनको सीट मिल गई, तो वो उनको सीट अलॉट हो गई। उसी प्रकार DTVJ का भी है स्टूडेंट यहाँ पर। तो आपको अब समझ में आया होगा कि ओपन की सीट क्यों मिलती है। आप अगर मेरिट में हो तो फिर आपको ओपन की सीट मिलेगी, या फिर आप ऐसी सीट मांग रहे हो जो कि ओपन से भी आपको मिल सकती है तो वो आपको ओपन से ही मिलेगी। तो ओपन सीट भरते समय सभी उनके लिए एलिजिबल होते हैं, सभी स्टूडेंट्स का विचार किया जाता है। तो ये एक बार मैं और स्पष्ट करना चाहता हूँ, जिनके मन में सवाल होता है कि मुझे सिर्फ DTVJ की सीट है, NTVJ की सीट है, तो सिर्फ NT1 के लिए ही मुझे कंसिडर करेंगे, ऐसा नहीं होता। देखिए उसको ओपन की सीट मिल गई है, तो ऐसा नहीं होता है। तो मुझे लगता है कि आपके मन में जो सवाल था कि मुझे ओपन की सीट क्यों मिल गई, अब वो क्लियर हुआ होगा। अब जाते दूसरे सवाल की तरफ कि क्या मुझे, ठीक है मुझे ओपन की सीट मिल गई, लेकिन फीस में क्या होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये सवाल उठता है, उनके मन में आता है कि अगर ओपन की सीट मुझे मिली तो फिर ओपन की फीस भरनी होगी। दोस्तों मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ आपको कि सीट आपको जो फीस है वो फीस सीट को नहीं होती, मतलब कौन सा सीट आपको मिला है उस पर वो नहीं होती है। आपकी कैटेगरी क्या है, आपको फ्री सीट स्कॉलरशिप का फ़ायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा, आप उस स्कीम के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो, उस पर आपको फीस का फ़ायदा होता है, उस पर फीस होती है, क्योंकि फीस एसोसिएटेड होती है आपकी फीस देने वाली अथॉरिटी से, वो है आपका समाज कल्याण या फिर जिसे हम आयुक्तालय बोलते हैं। तो फ्री शिप स्कॉलरशिप जो आप जहाँ पर अप्लाई करते हो उन डिपार्टमेंट से अगर आपकी फीस आ रही है तो फिर आपको फीस में फ़ायदा मिलेगा और सीट आपको चाहे कौन सी भी मिले। दूसरा एक उदाहरण है कि अगर आप ऑल इंडिया की सीट आपको मिलती है, तो मैं वो स्क्रीनशॉट यहाँ पर डालना भूल गया एक्चुअली। अगर AI की सीट मिलती है तो फिर उसमें तो कोई कैटेगरी का टैग होता ही नहीं है, तो फिर उसमें भी आपको अगर आपको ऑल इंडिया की सीट मिलती है और अगर आप कैटेगरी से हो, आपके पास अगर सारे डॉक्यूमेंट है, आप अगर फ्री शिप स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हो तो फीस में फ़ायदा आपको मिलेगा। तो उसमें कोई आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर सीट भी मिल गई हो ओपन की, लेकिन आप अगर कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो फिर आपको फीस कैटेगरी की ही भरनी है। तो अगला क्वेश्चन हम लेंगे कि दूसरा भी क्वेश्चन बहुत ही जल्द स्टूडेंट्स का आएगा। जैसे एडमिशन सिस्टम शुरू होगी, एडमिशन कंफर्मेशन शुरू होगा, तुरंत ये क्वेश्चन आता है। और बहुत अभी इस साल तो ये कम होगा, लेकिन हर साल ये क्या होता है कि जैसे एडमिशन होता है इधर उधर बच्चे स्विच होते रहते हैं, तो फिर ये बहुत सारे स्टूडेंट्स का सवाल होता है कि एडमिशन कैंसिल कर दिया तो फिर डॉक्यूमेंट्स का क्या होगा, क्योंकि हम एडमिशन के लिए जा रहे हैं तो फिर हम ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दे रहे, फीस भर रहे, कैंसिल कर दिया तो फिर फीस का और डॉक्यूमेंट का क्या। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एज पर रूल आपको तुरंत डॉक्यूमेंट वापस मिल जाएंगे। आपने ऑनलाइन लॉगिन आपको जाना है, वो हम डिटेल चर्चा पूरा स्पेशल वीडियो हम उस पर बनाएंगे कि एडमिशन कैंसिल ऑलरेडी मैंने बनाया है पिछले साल भी, आप उसे भी रेफर कर सकते हो। कुछ अगर उसमें नया डालना है तो फिर इस साल भी हम उस पर चर्चा करेंगे कि अगर आपको ऑनलाइन जाकर आपने एडमिशन कैंसिल कर दिया तो आपका एडमिशन कैंसिल समझा जाएगा और वो जगह फिर हो जाएगी किसी और को अलॉटमेंट करने के लिए कॉलेज उसे अलॉट कर सकता है, आपको डॉक्यूमेंट तुरंत मिल जाएगा कॉलेज से। फीस में हो सकता है कि कोई कॉलेज क्या कर रहा है कि तुरंत प्रोसेस कर रहा है, कोई कॉलेजेस क्या करते हैं कि एडमिशन सिस्टम खत्म होने के बाद फिर आपको सब आपको वो रिफंड कर रहे हैं। लेकिन एडमिशन कैंसिल अगर आप कट ऑफ डेट के पहले करते हो तो सिर्फ 1000 रुपीज़ जो हो गए उनके कैंसलेशन चार्जेस, वही आपकी डिडक्शन होगा, बाकी सारी फीस आपको वापस मिलनी चाहिए। तो इसमें भी आपको कोई, अब मुझे लगता है कि कोई क्वेश्चन नहीं होगा। अगर आप कट ऑफ डेट के पहले एडमिशन कैंसिल करते हो तो आपको फीस में और डॉक्यूमेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। इवन एलसी में भी कोई बहुत सारे स्टूडेंट को ऐसा लगता है कि फिर इंजीनियरिंग का एलसी हमें मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं। जब तक आप एडमिशन कंफर्म नहीं होता, कट ऑफ डेट नहीं होती, आपका 12th का एलसी जैसा है वैसा ही आपको रिफंड या फिर रिटर्न आपको वापस मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने कुछ सवालों के बारे में चर्चा की। अगर आपके मन में ऐसा कोई सवाल है तो आप पूछिएगा, हम जरूर कोशिश करेंगे। अगर वो बहुत सारे स्टूडेंट्स का वो सवाल कॉमन है तो फिर उस पर हम वीडियो के द्वारा चर्चा करने की कोशिश करेंगे। रुकते यहाँ पे, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। अगर पॉसिबल हो तो आप शेयर, लाइक और आप सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.